Hello everyone, welcome back to our channel जैसे कि आपको पता है कि DSSB, TGT, Natural Science के लिए Biology में हमें total 21 units मिले हैं जिसमें से 5 units हम cover कर चुके हैं एक Chemistry की unit, Man-made material हम cover कर चुके हैं और आज हम Physics की एक unit complete करेंगे जिसका नाम है Sources of Energy, ठीक है? Sources of Energy में उन्होंने अपसे क्या syllabus expect किया है? Different forms of energy आपको पता होनी चाहिए Leading to different source of human use, fossil fuels क्या है? Solar energy, biogas, wind, water, tidal energy, nuclear energy और renewable and non-renewable sources क्या है रिचिगे? मैंने कल आपको Biology के previous year question कर रहा थे उसमें मैंने Sources of Energy के questions भी डाले वे थे और आपने देखा होगा कि बहुत सारे questions पूछे गया है आइस चाप्टर से, बहुत important chapter है तो सबसे पहले होता है energy को जब हमें define करने के लिए बोला जाता है तो energy होती क्या है? तो देखो, तब कभी है ना, जब आप कोई काम नहीं कर पाते हैं ठके रहते हो, तो आपके कहते हो, आज मुझ में बिल्कुल energy नहीं बची है तो ability to do work is called energy अगर सबसे simple definition के आप बात कर रहे हो तो अगर आपके अंदर काम करने की शमता बची है ठीक है, तो हम कहेंगे आपके पास energy है लेकिन जब हम energy की बात कर रहे हैं उस form में जब हम mostly उसको as a fuel use करते हैं तो हम किसको good source of energy कहते हैं ठीक है, तो ऐसी energy जो large amount of work कर पाए per unit, volume और mass या नहीं कि अगर आपने थोड़ा सा volume लिया किसी चीज का और वो बहुत सारा काम कर सकती है उसके basis पर, तो उसको हम क्या बोलते हैं good source of energy बोलते हैं easily accessible हो, accessible का मतलब है सोचो एक है ना energy का source है वो बहुत अच्छा energy का source है लेकिन वो हर जेगे मिलता ही नहीं है तो उसको आप इतना अच्छा नहीं बोलोगे, accessible होना चाहिए सब के लिए easily available होना चाहिए accessible होना चाहिए उसके बाद है उसको store करना और एक जगे से दूसरे जगे पोचाना असान होना चाहिए अगर आपको उसे store करना मुश्किल है उसे transport करना मुश्किल है तो भी आप उसे बहुत अच्छा source हो energy नहीं consider करोगे उसके बाद सब से important है economical होना चाहिए economical होने का मतलब होता है अगर बहुत महेंगा है सोचो लाखों में आ रहा है पैशन कैसे बनाए एक बार DSSB ने पूछा energy source के बारे में और उसने यह चार पॉइंट्स लिखके दे दिये और बताया कि incorrect कौन सा है इसमें उन्होंने थोड़ा सा चेंज किया और बोल दिया कि incorrect बताओ तो आपको है न यह simple simple points भी मालूम होने चाहिए next है conventional source of energy क्या होता है तो conventional word का मतलब क्या होता है conventional का मतलब होता है ऐसी चीज़े जो बहुत पुराने time से इस्तमाल की जाती है ठीक है जिनको आपके पूरवज भी इस्तमाल करते थे उसको हम क्या बोलते है conventional source of energy बोलते है तो हमारे जो fossil fuel आते है जिसके अंदर हमारे petrol, diesel, natural gas, coal आते है इनको बहुत पुराने time से इस्तमाल किया जाता है हमारे जो thermal power plant है हमारे hydro power plant है हमारा biomass है और हमारी wind energy यह सब हमारे कैसे sources आते है conventional source of energy के अंदर आते है तो आपको मालूम होना चाहिए कि conventional source में कौन आता है और non-conventional source में कौन आता है यहां से एक बहुत simple सा question बन सकता है वो आप से पूछेंगे कि wind energy कैसा source है conventional source of energy है कि non-conventional है तो wind energy को हम बहुत पुराने time से इस्तमाल करते है तो इसलिए कैसा source है conventional source of energy है लेकिन solar energy को हमने newly explore करना शुरू किया है तो वो कैसा source है non-conventional source के अंदर आता है आप जो solar panel इस्तमाल करते हो solar cooker इस्तमाल करते हो वो सब क्या है non-conventional है अब आते हैं सबसे पहले fossil fuels तो हमारे fossil fuels के अंदर कौन को न आता है koila, petrol, diesel, natural gas तो आपको पहले तो यह मालूप हो जए कि fossil fuel के अंदर सिर्फ petrol और diesel ने आते है हमारा जो koila है और natural gas है वो भी किसका पाट है fossil fuel का पाट है तो आपको पता है जैसे-जैसे energy की demand बढ़ती गई तो उसके पूरा करने के लिए हमें किसका इस्तमाल करना पड़ा coal and petroleum का इस्तमाल करना पड़ा जैसे-जैसे हमारे energy sources हमारे पास है जैसे-जैसे हमने उनको इस्तमाल करना शुरू किया तो हमारी जो technologies है वो भी develop होती चले गई लेकिन fossil fuel के साथ problem क्या होती न इनको है न million of years लगता है यानि कि अगर आपको koila चाहिए अगर आपको तेल चाहिए तो इनको बनने के लिए million of years लगता है और यह limited reserve है limited reserve का मतलब यह है हमारे पास oil unlimited नहीं है हम उसको use करते जा रहे है और दीरे दीरे जो हमारे तेल के कुए है वो खतम होते जा रहे है ठीक है उपर से यह fossil fuel क्या है non renewable source of energy यानि कि एक बार आपने use क्या कभी ऐसा हुआ आपने petrol गाड़ी में डाला उसको इस्तमाल करा और फिर से आपको पास अपने आप और petrol आ गया hot time लगता है बहुत लंबा time लगता है उनको बनने के लिए तो इसलिए हमें क्या करना है उनको conserve करके रखना है किसकी बात हो रही है पेट्रोल and diesel की coal की natural gas की ठीक है यह है हमारे fossil fuels उसके बात होता है जब आप fossil fuel को बन करते हो तो उसकी कुछ disadvantageous भी है तो आपको पता है जब आप coal and petroleum products को जलाते हो तो क्या होता है oxide release होता है carbon के nitrogen के sulfur के ठीक है और इसकी वज़े से यह कैसे oxide है यह सारे के सारे acidic oxide है और यह क्या करते है जब यह उपर जाका water के साथ react करते है तो acid rain हो रही होता है आपको पता है sulfur dioxide, nitrogen dioxide जब यह react करते है पानी के साथ तो क्या होता है H2SO4 ठीक है H2SO4 की जब rain होती है तो हम उसको क्या बुलते है acid rain बुलते हैं और यह क्या करते है आके हमारे जो water bodies है हमारा जो soil है उसको pollute करती है हमारी acid rain ठीक है तो fossil fuel एक तो बहुत है limited है non renewable है उपर से हमारे लिए pollution में भी problem create कर देते है दूसरा है क्या करते है बहुत सारी gases release होती है इनकी burning से जो क्या करती है हमारे greenhouse effect को increase करती है यानि कि जब हम इनको जलाते है तो carbon dioxide release होती है बहुत सारी और carbon dioxide gas कैसी gas है एक greenhouse effect वाली gas है Greenhouse effect का मतलब होता है ऐसी gases जो हमारे अर्थ के average temperature को increase करने में help कर रही है उनको हम क्या बोलते है Greenhouse gases बोल रहे है जिसकी वज़े से हमारे अर्थ का average temperature बढ़ते जा रहा है जिसकी वज़े से बाद में क्या होगा Global warming का level बहुती जादा increase कर जाएगा तो आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि हमारे पास fossil fuel के advantages क्या है और disadvantages क्या है तो disadvantages है pollution करता है, water pollution करता है air pollution करता है, soil pollution करता है तो बहुत सारे types के pollution भी करता है उसकी बाद है लेकिन इनका इस्तमाल करके हम क्या करते है electricity भी generate करते है तो जैसे आप देखते हो ना हम heat का इस्तमाल करते है अपने turbine को गुमाते है rotor blade assembly जो है उसको आप simplest turbine जो है वो move करता है, किसकी मदद से? जब आप है ना energy डालोगे तो आपका जो rotator है वो बहुत speed से एक fan की तरह move करना start कर देता है और उसके साथ क्या attach होता है एक dynamo attach होता है जिसका काम क्या होता है mechanical energy को electrical energy में convert कर देना आपने जो से mechanical energy प्रोवाइड की उसको हमारा turbine किस में convert कर देता है electrical energy में convert कर देता है और इस form में में क्या मिल जाती है electricity मिल जाती है ठीक है? turbine की बात हो रही है को जलाते रहते हो जलाते रहते हो तो उसकी वज़े से क्या होता है उसको इस्तमाल करके हम पानी को गरम कर लेते हैं पानी को गरम करते हैं और उससे जो स्टीम निकलती है उससे हम अपने टर्बाइन को गुमाते हैं तो हमने क्या किया फॉजिल को बर्न किया और उसकी वज़ mostly वो कहां बनाए जाते हैं, एक ऐसे एरिया में बनाए जाते हैं, जहांपे आसपास है na, कोईले की खदाने हो, या फिर oil fields हो, अब हम ऐसा क्यों करते हैं, सोचो कोईले की खदान तो है जहरकंड में, और हमने थर्मल पावर प्लांट लगा लिए डेली में, तो हमारी जो transportation coast है महां से कोईले को दिल्ली लाने की, वही इतनी जादा बढ़ जाएगी, ठीक है, तो इसलिए हमें क्या करना होता है, mostly हम ट्राइ करते हैं, कि हमारा thermal power plant है कैसी जगह पर हो, जहांपे कोईले और जो तेल है, वो आसपास में कहीं present हो, ठीक है, तो thermal power plant के अंदर क्या होता है, heat energy, ठीक है, जो heat energy थी, वो किस में convert हो रही है, electrical energy में convert हो रही है, ठीक है, तो आपको मालूम होना चाहिए कि thermal power plant में कौन सी energy किस में convert हो जाती है, तो heat energy किस में convert हो जाती है, electrical energy में convert हो जाती है, और आपको पता है, हमारी जादा तर बिजली की demand है, वो हम thermal power plants के थ्रू ही complete करते है आज भी ठीक है नेक्स्ट है hydro power plant ठीक है तो बहुत सारी electricity हम पानी का इस्तमाल करके भी बनाते हैं तो आपको पता है जब पानी है ना बहुत speed से move कर रहोता है तो उसके पास कौनसी energy होती है kinetic energy होती है ठीक है लेकिन अगर मैं इसी water को जिसके अंदर बहुत सारी kinetic energy है उसे कहीं पे height पे store कर दू तो इसके अंदर कौनसी energy आ जाएगी height की वज़े से जो energy आपके अंदर होती है वो क्या होती है potential energy होती है ठीक है तो hydro power plant में हम क्या करते हैं हमने डाम में store कर लिया पानी को एक height पे store किया डाम में तो उसके अंदर कौनसी energy है potential energy है नीचे हमने turbine लगा दिया होता है बहुत speed से जब पानी नीचे गिरता है ठीक है तो क्या होता है hydro power plant में यह potential energy किसमें convert हो जाएगी electricity electricity बनाने के लिए convert हो जाएगी ठीक है तो आपको मालूम होने ज़िए कि moving water के पास kinetic energy होती है जब अपने उसे height पे dam में store कर देते हैं उसके पास potential energy होती है और यह energy बाद में electrical energy के अंदर convert हो जाती है यह होता है हमारे hydro power plants में ठीक है तो dam बना कर भी हम electricity produce करते है ठीक है तो hydro electricity बनाने के लिए हम क्या करते हैं high-rise dam यानि कि थोड़े height पे बने हुए उचाई पे बने हुए dams का हम construction करते है river के पास ठीक है और river का जो बहुत तेजी से flow आ रहा था जिसके पास kinetic energy आ रही थी उसको हम क्या करते हैं large water reservoir में सारे के सारे पानी को हम collect करते रहते हैं ठीक है अब इसकी वज़े से क्या होता है जो kinetic energy है बहते हुए पानी की वो किस में convert हो गई storage की वज़े से potential energy में convert हो गई ठीक है और फिर जब है ना बीचे हम क्या लगा के रखते हैं तर्बाइन लगा के रखते हैं और उस पानी को जब हम एकदम से release करते हैं तर्बाइन घूमता है और क्या होता है हमारी energy किस में convert हो गई है electricity में convert हो गई है ठीक है अब dam construction करने के सब्मर्ज हो जाते हैं पानी ही पानी में डूब जाते हैं जल मगन हो जाते हैं ठीक है तो सारी की सारी vegetation जो है वो पानी के अंदर डूब गई है और फिर सडने लग जाती है anaerobic condition हो जाती है anaerobic condition की वज़े से क्या होगा वहाँ पर बहुत सारी methane gas produce हो जाती है और methane भी हमारी कैसी gas है greenhouse gas है यहीं भी क्या करती है हमारी global warming को increase करने में help करती है ठीक है और आपको पता है यहां से आप देखो आपका नएक जगह पर घर है वहाँ पे एक दिन culture land और human habitation को sacrifice करना पड़ता है उसके अलावा बहुत जादा rotting होने की वज़े से फसले खराब होने की वज़े से बहुत सारा methane gas का production होता है और लोगों को दूसरी जगह पर बसाना यह भी चालेंज है उसके बाद है यहां पर कुछ facts दिये हैं जो आपको मालूम होने जो टहरी डैम है वो कौन से river पर बनावा है गंगा river पर बनावा है सरदार सरोवर डैम जो है वो नर्मदा रिवर पर बनावा है उसके बाद मैंने आपको कल जब question कराया थी तो मैंने आपको बताया था कि उ of winds को उसको कहते हैं तो देखो इस chapter से उन्होंने question उठाया था Denmark को हम कहते हैं country of winds चाहिए? उसके बाद आता है biomass तो biomass हम किसको कहते हैं हमें ये clearing नहीं होता हमसोचते है biofuel है biomass है क्या है तो as a fuels जिनको हमें ना plant और animal अगर आप लकडी जला रहे हो, प्लांट से आ रही है ना लकडी, अगर आप भैस के उपले जला रहे हो, ठीक है, तो भैस का जो गोबर होता है, उससे जो उपले बनाए जाते हैं, आप अगर उसका इस्तमाल कर रहे हो as a fuel, ठीक है, तो अनिमल और प्लांट प्लांट से बना ह आप उपले जलते हो तो आपको पता जलता है कि बहुत सारा धुआ निकल रहा है ठीक है गोबर के जो उपले होते हैं गाउं में बहुत इस्तेमाल किये जाते हैं यह दोनों के दोनों अपड़िंट रहे हैं तो जब आप लकडी को जलाते हो लिमिटड सप्लाई ओउप उप्सिजन तो क्या होगा बहाँ पर जो वाटर और वॉलेटाइल कॉम्पोनें वह रहाटने शुरू हो जाते हैं और पीछे जो बच जाता है उसको हम क्या बलाते हैं चारकोल बुलाते है इसका जो residue बचेगा उसके जलने से limited supply में जब आप oxygen की जलाओगे इसको तो charcoal जो है वो पीछे बच जाता है charcoal जो होता है वो बिना flames की जलता है ठीक है, smokeless होता है और high heat generating efficiency होती है मतलब जैसे आप लकडी को देख रहे थे जैसे आप उपलो को देख रहे थे उनकी जो heating generating capacity थी ना वो बहुत कम थी लेकिन charcoal की ज़ादा होती है तूसरा जब charcoal को आप जलाते हैं उसमें धुवा भी कम निकलता है लेकिन wood के अंदर, उपलो के अंदर बहुत ज़ादा धुवा निकलता है जब oxygen के absence में आप इसको rot करते हो, इसको सडाते हो तो क्या बन जाती है? बायो गैस बन जाती है और जिसको हम gober gas भी बुलाते हैं क्योंकि इसका जो starting material होता है वो cow dung होता है ठीक है? cow dung का इस्तेमाल करके हम gober gas बनाते हैं और ये भी एक तरीकी का fuel है अब हम बायो गैस प्रड़क्शन कैसे करते हैं जिसको हम gober gas भी बुलाते हैं तो बायो गैस किस तरीके से प्रड्यूस करते हैं हम एना एक टैंक लेते हैं ठीक है? उस टैंक का शेप कैसा है? डोम लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको इंटों के दुआरा बनाया जाता है उसके अंदर आप क्या करोगे? आपने cow dung डाला उसमें आपने पानी डाला और जब आप उसकी mixing कर देते हो डाइजेस्टर उसको आप बुला रहोते हो जोम को आप क्या बुलाते हो और गोबर का mixture हमने डाला था उसको अब anaerobic bacteria small particle में decompose कर रहे है ठीक है? और इसके बाद है यहां से क्या release होता है? methane, carbon dioxide, hydrogen and hydrogen sulfide ठीक है? तो हमारी जो गोबर gas होती है, हमारी जो bio gas होती है, उसके अंदर कौन-कौन component प्रेजेंट होते है methane gas present होती है, carbon dioxide present होती है, hydrogen present होती है hydrogen sulfide present होती है exam में उन्होंने पूछा था, मैंने आपको कल बताया भी था, कि 74% क्या present होती है, इसके अंदर methane present होती है, तो bio gas का सबसे major component कौन है? methane है 74-75% ठीक है? उसके बाद हम bio gas को क्या करता है, gas tank के ऊपर है ना, एक outlet दिया होता है, pipe की pipe होता है, उसके थुरू आप उस gas को withdraw कर लेते हैं और घरों में pipe के थुरू इस्तेमाल करना शुरू कर देते हो तो हम क्या करता है, इसमें गोबर और पानी को mix करते हैं, उनको anaerobic bacteria सडाते हैं, सडाते हैं, सडाते हैं और उसके बाद है ना, उसमें कुछ gases का mixture हमें मिलता है और उस gas के mixture को हम क्या बुलाते हैं, bio gas बुलाते हैं, ठीक है? उसके बाद है ना, इस slurry को जो आपने use किया था, ठीक है? तो bio gas जो है, वो एक excellent fuel है और इसके अंदर 75% के around methane है, ठीक है? यह ना, बिना धुए के जलती है, अगर आप bio gas का इस्तमाल करके खाना बना रहे हो ना, तो इसमें ना, कोई भी धुआ निकलेगा, कोई भी wood and charcoal की तरह कोई residue निकलेगा, और इसकी जो heating capacity है, वो भी high होती है bio gas को है ना, lightening के लिए, यानिकी light जलानी के लिए भी इस्तमाल किया जा सकता है अब देखो, वो जो हमने पानी और गोबर का mixture डाला था ना, तो उसमें से जब bio gas निकल गए, तो भी है ना, कुछ slurry बच जाती है यानिकी बचा हुआ जो residue होता है, उसको हम क्या बलाते है slurry बलाते है, और इसको भी हम निकाल के इस्तमाल करते है क्योंकि जो slurry होती है, nitrogen and phosphorus में बहुत rich होती है तो as a manure use होती है, तो आपको पता है manure and fertilizer के बीच में फारक क्या होता है वो क्या होता है, हमारे fertilizer होता है next आता है wind energy, तो जो हमारी fast moving air होती है उसको हम क्या बुलाते है, wind बुलाते है और wind energy, कोई भी जो moving चीज होती है उसके पास कौनसी energy होती है, kinetic energy होती है तो जो हवा के पास kinetic energy होती है उसका इस्तमाल हम कर सकते है उससे different different काम करवाने के लिए तो बहुत सारी लोग पास्ट में क्या करते थे water lifting pump लगा देते थे उसके साथ एक rotary machine लगा देते हैं तो जब बहुत तेज हवा चलती थी windmill की speed की वज़े से क्या होता था वहाँ से पानी खीज लिया जाता था ठीक है कुओ के साथ भी ऐसे किया जाता है ठीक है और आज कल तो हम wind energy का किसले करता है electricity generate करनी के लिए भी करता है यानि कि अगर वे बिदली उत्पा दन करना है उसके लिए भी हैं हम पानी का कोईले का करते है और हवा का भी इस्तमाल करते है अभी हमने जो पड़ा hydro power plant उसमें हम किसका इस्तमाल करने है पानी का इस्तमाल कर रहे है thermal power plant में हमने किसका इस्तमाल किया fossil fuel का इस्तमाल किया coelay का इस्तमाल किया wind energy में हम क्या करते है जो हवा है उसके पास जो kinetic energy है उसका इस्तमाल करके हम क्या करते है electricity generate कर लेते हैं तो अगर आपको electricity generate करनी है तो आप क्या करोगे जो windmill है जब वो है न बहुत तेजी से घुमेगी उसके साथ आप है न टर्बाइन को attach कर देते हो और वो टर्बाइन किस से connected होता है? electric generator से connected होता है तो अगर आप एक single windmill लगाओगे और आप सोचोगे कि आप बिजली उसपादन कर लोगे तो ऐसा नहीं हो पाएगा क्योंकि एक windmill की जो rotation capacity होगी बहुत कम होगी तो जब भी आप कभी wind farm देखोगे ना तो वहाँ पर है ना बहुत सारे windmills लगे होता है तो commercial purpose पे जब हम windmill से बिजली बनाते हैं तो हम एना एक particular area को लेते हैं उसमें बहुत सारे windmill खड़े करते हैं wind energy हम क्या करते है kinetic energy को किसमें तो जो kinetic energy होती है wind की उसको हम convert कर लेते है electricity production में wind energy जो होती है वो environment friendly तरीका है wind energy जो होता है वो renewable source है आप हवा को बार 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 दुबार से इस्तमाल कर सकते हो लेकिन wind energy के limitations क्या है तो आपको पहली बात यह है जहाँ पर आप अपना wind energy farm लगाओगे वहाँ पर पूरे साल हवा बहती रहने चाहिए सो आपने एक ऐसी जगह पर लगाया अपना windmill जहाँ पर कभी कभी हवा चलती है तो आपका जो windmill का पूरा परपस है वो defeat हो जाएगा उसके लावा आपको दूसरी बात जो ध्यान रखनी होती है आपको ऐसी जगह पर अपना wind farm लगाना होगा जहाँ पर speed कितनी रहने चाहिए 15 km पर आर से तो वहाँ पर है ना आपको 1 megawatt generator की capacity अगर आप लगा रहे हो तो कम से कम आपको 2 hectare land की ज़रुत परेगी दूसरा क्या होता है हमारे जो windmill होता है उसको लगाने का जो cost है वो बहुत ही high है और आपको बहुत जादा maintenance करना पड़ता है क्योंकि बार-बार आपके जो windmill की जो rotors होते है वो खराब होते रहते हैं तो यह सब क्या है उसकी limitations है यह थे हमारे conventional source उसके बाद आते हैं हमारे non-conventional source of energy तो हमारे जो solar energy है ताइडल एनरजी है वेव एनरजी है ओशिन थर्मल एनरजी है जियो थर्मल एनरजी है नूकले एनरजी है यह सब कैसे source है non-conventional source of energy यह निकि इनको पुराने जमाने टाइम से स्थमाल नहीं कह जाता था इनको बहुत लेटिस्ली एक्स्प्लोर करना शुरू किया गया है सबसे पहले आती है हमारी solar energy तो आपको पता है अर्थ के लिए जो ultimate source of energy है वो कौन है सूरज की किरिने है तो sunlight हमारे अर्थ पर पहुशती है उसमें से बहुत सारी तो reflect back कर जाती है और बहुत सारी जो है वो absorb हो जाती है आपको पता होगा जो black color की कपड़े होता है dark color की कपड़े होता होता है वह नगा जाधा heat को absorb करते है as compared to light color की कपड़े तो इसलिए जो भी हमारे solar cookers होता है solar water heaters होता है Mostly वो किस color से paint के जाता है black color से paint के जाते है क्योंकि black color की heat absorbing capacity होती है वो बहुत high होती है ठीक है और high temperature रखने के लिए, यानिकि solar cooker के अंदर और भी ज़्यादा high temperature है, तो वो हाँ पर क्या लगा देते हैं, mirrors लगा देते हैं, mirror क्या करता है, जब sun की raise आती है, उनको एक जगह पर focus कर देते हैं, उस जगह का temperature increase हो जाता है, ठीक है, solar cooker इसलिए किस से cover के जाता है, उनका जो बा पेटू अगर आप white color देखोगे, या कोई और color देखोगे, सबसे ददा heat एब्सॉप करने की capacity किस के पास है, black color के पास है, उसके बाहता है हमारे solar panels, तो आज आप देखते हो, बड़े-बड़े buildings को जब आप देखोगे, बहुत सार लोग के घरों पे आप देखोगे, तो व तो वो है न, अपने अंदर energy को store कर लेता है, और बाद में जब सूरज नहीं निकल रहा होगा, उस टाइम उस energy से आप क्या कर सकते हो, अपने घर के सारी की सारी electricity equipment को चला सकते हो, ठीक है, electricity की फ़र्म में convert हो जाती है, solar energy, ठीक है, तो जो हमारे solar panel होते है, वो किस से बने हो ठीक है, उसके बाद है न, जब हम इन solar panel को आपस में arrange कर रहे होते हैं, ठीक है, तो उसको interconnect करने के लिए, एक दूसरे से आपस में जोडने के लिए, किस का इस्तमाल के जाता है, silver का इस्तमाल के जाता है, तो आपको मालूम होना चाहिए, कि solar panel बनाने के लिए आपको silicon चाहि जिसके बाद से न, cost बहुत हाई हो जाती है, आपको बता है, चांदी बहुत महेंगी आती है, तो क्या होता है, cost जो होती है, वो increase हो जाती है, उसके बाद आता है solar panel के advantages क्या है, तो ऐसे particular area जहां पर है न, हम अभी भी light को नहीं पहुचा आपा है, पूरी की पूरी transmission line नहीं expensive बैखता है, उसके अलावा इसको है न, low maintenance जी है, शुरू में जो इसकी cost होती है, लगाने की cost है वो high है, लेकिन बाद में इसको maintain करने के लिए बहुत ज़दा पैसे नहीं लगते है, डिस advantages क्या है, silicon and silver से मिलके बनी वी है, तो क्या होता है, बहुत expensive पढ़ती है, शुरू म क्या करते है, gravitational pull की वज़े से न, पानी का जो tide आरी होती है, high tide, low tide आरी होती है, वो किसकी वज़े से आरी होती है, moon और earth की spinning movement है, gravitational pull है, उसकी वज़े से हमारी जो tides है, वो आरी होती है, ठीक है, तो हम क्या करते है, C के पास जो tide है, ठीक है, तो उसको है न, हम utilize करने की कोश लो टाइड और हाई टाइड के बीच में जो डिफरेंस होता है उसको हम क्या बोलते हैं टाइडल एनर्जी बोलते हैं तो इस टाइडल एनर्जी को यूटिलाइज करने के लिए हम क्या करते हैं एक छोटा सा डैम बना लेते हैं ठीक है उस नारो ओपनिंग के बीच में जहां से उसका इस्तमाल करके अगर आप बिजली बना रहे हो चोटा सा डैम बना के अगर उसको आप बिजली में कनवर्ट कर रहे हो तो इसको हम क्या बोलते हैं टाइडल एनरजी बोलते हैं उसके बाद आती है हमारी वेव एनरजी तो आपको पता है जो हमारे तो बहुत बड़ी बड़ी वेव जारी होती है उनके पास कोई भी movement वाली चीज है मूव करने वाली चीज है तो उसके पास कौन सी energy है kinetic energy है तो जब उसकी kinetic energy का इस्तमाल करके आप electricity generate कर रहे होते है स्ट्रॉंग wind जो आ रही होती है वेव जो बन रही है बड़ी बड़ी वेव जो बन रही है उसके अंदर जो kinetic energy है उसका इस्तमाल करके अगर आप क्या कर रहे हो electricity generate कर रहे हो तो उसको हम क्या बुलाते है वेव एनरजी बुलाते है तो कभी कभी आप देखो के sea और ocean जो है वो सूरज की रोशनी की वज़े से गरम हो जाते है ठीक है तो कोई-कोई section ऐसा होता है जहां पर temperature difference बहुत ही हाई होता है वहाँ पर इतनी जाधा गरमी हो रही होते है तो उस area के contact में जो भी पानी आता है वो बहुत जाधा गरम होता है तो हमको ओशन थर्मल एनरजी यूटलाइस करने के लिए क्या condition होनी चीए कि यहाँ पर जो depth का difference है दो किलोमेटर में वो कितना होना चीए temperature difference कितना होना चीए 20K होना चीए यानि कि अगर दो किलोमेटर के depth में temperature difference कितना है 20K है तो हम क्या मानते है ocean thermal energy के लिए इसको बहुत ही अच्छा वो मानते है तो warm water surface का जो पानी है वो इतना गरम है इस तरीके से boil होता है कि कैसा लगता है जैसे कि volatile liquid जिसको हम ammonia बुलाते हैं वो गरम हो रहा हूँ और इन वेपर की इस्तेमाल से जब हम turbine को गुमाते हैं तो इसको हम क्या बोलते है ओशियन थर्मल एनरजी बोलते हैं और यह वापर से है यह जो वेपर बनीती है दुबारा से है लिक्विड में पानी जो उपर का सर्फेस है वो जो बहुत जबादा गरम हुआ लिक्विड वेपर जैसे अमोनिया बन गए है ठीक है उसका इस्तमाल करके अगर आप electricity का प्रतिवारा आती है हमारी जियो थर्मल एनरजी तो आप हैना कुछ कुछ जगह को देखोगे जो महां पर मॉल्टन निकल रहे होता है उनकी वज़े से होट रीजन बन गए अर्थ कहना ऐसे ऐसे सर्फेस है जहां पर बहुत जादा गरम रहता है हमेशा उस वाले एरिया का जो सर्फेस का एरिया है वो हमेशा बहुत ही गरम रहता है उसको हम क्या बलाते है होट स्पोट बलाते है तो अगर एरिया के आसपास है कोई पानी है वहाँ पर कोई वाटर बॉडडी है और वो इसके कॉंटक्ट में आता है तो इसको हम क्या बोलता है वहाँ पर बहुत जादा होता है ठीक है अगर इसका इस्तमाल करके हम क्या कर रहे है टर्माइन को गुमा रहे है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहे है तो जीओ देखो क्या होती है हमारी लैंड की बात हो रही है सर्फेस की बात हो रही है और वहाँ से निकलने वाली गर्मी का इस्तमाल करके अगर हम उसके बाद आती है हमारी nuclear energy तो एक reaction होती है nuclear fission और एक होता है nuclear fusion ठीक है तो जब एक component कई parts में divide होता है उसको हम क्या बुलाते है fusion बुलाते है ठीक है तो हमारे पास एक nucleus है heavy atom का और वो atom कौन सा होगा uranium हो सकता है platinum हो सकता है thorium हो सकता है इन में से अगर कोई भी heavy atom आपके पास है उसको जब हम एक low energy neutron के साथ hit करते हैं bombard करते हैं तो वह बहुत सारे चोटे-चोटे-चोटे nucleus में टूर जाता है और इस process में जिसको हम nuclear fusion कह रहे हैं इसमें बहुत जादा energy release होती है इत्ती जादा energy release होती है कि हम इससे क्या कर पाते है electricity generate कर पाते हैं इसको हम क्या बोलते है nuclear energy बोलते हैं तो जब आप है एक heavy atom के nucleus को bombard करते हो low energy nutrients है यहां पहना वो high energy neutron लिख सकते हैं ठीक है कुछ और लिख सकते हैं तो आपको मालूम होना अच्छे कि low energy neutron के साथ जब आप हिट करोगे अपने heavy atom को तो उसका जो nucleus है वो छोटे-चोटे nucleus में टूर जाता है और उसमें बहुत जादा energy tremendous amount of energy जो है वो release होती है अब nuclear energy की limitations क्या है ठीक है तो limitations क्या है सबसे पहले problem जो हमारे पास आती है इसको store करना और इसको dispose of करना आपको पता है जो हमारे nuclear energy में use होने वाले atoms है वो mostly radioactive होते है radiations release कर रहे होते हैं जो बहुत ही harmful होती है different type के cancers वो आपको दे सकते हैं बहुत सारी बेमारिया वो आपको दे सकते हैं तो uranium जो है उसको अपनी पूरी life खतम करने में decay करने में बहुत सारी harmful radiation वो हमेशा पूरी life release करता रहेगा तो इनका disposal बहुत ही मुश्किल है environmental pollution कॉज करते हैं बहुत सारी human में disease कॉज कर सकते हैं बहुत expensive होता है जो thorium है यह इतने easily available नहीं होता uranium, platinum यह सब जगे available ही नहीं है तो यह बहुत expensive होता है uranium की availability जो है वो बहुत ही कम है उसके लावा आप इसको है ना जब आपने इस्तमाल कर लिया उसा है बाद उसको dispose of करना बहुत ही difficult है यह इसकी limitations है ठीक है उसकी बाद आज है हिए renewable source of energy क्या होते है और non-renewable source of energy का होते है तो renewable source of energy का मतलब होता है जिनको आप है ना बार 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 दुबार इस्तमाल कर सकते है और यह कभी खतम नहीं होगे इनको हम बोलते है renewable source जैसे कि सूरज की रोष्णी, wind, हवा हमेशा चलती रहेगी, सूरज निकलता ही रहेगा ज इनको बनने में एक बार आपने यूज किया और वो खतम हो जाते है और जिसको बनने में million of years लगते है उसको हम क्या बोलते है non-renewable source of energy बोलते है हमारे जो fossil fuels होते है वो इस category के अंदर आते है आपका जो coal है, petroleum है, diesel है, natural gas है, वो किसके अंदर आते है, non-renewable source of energy के अंदर आत है, thank you, I hope आपको इसमें कोई doubt निया, अगर कोई doubt है, मुझे comments में जरूर बताएगा, हमारे चानल को like कीजिएगा, share कीजिएगा, subscribe कीजिएगा